आलिगर्ड में बापो धाम सार सौल सित रगुनाथ हों सोसाइटी की ओर से हर्याली तीच का कारिक्रम धूम धाम से मनाये गया। इस दुरान महिलाओं ने गेम्स वन रित्य प्रतियोगिताओं में बढ़ जोड कर भाग लिया। तीच कुईन का खेताब स्वाती वाष्ण ने वरितु अगरवाल को दिया गया। वहीं सदस्ति को समय बदिता पुरसकार के साथ ही गेम दस्तुती वर्तीश का उपाहर दिया गया। इससे पहले कारित्रम का शुबारम दीट जलातर्व गनेश वन नेना के साथ हुआ। कारित्रम का संचालन पुजा सुवानी नी किया। इस मौके पर पुजा पुंडीर, आर्तियदवाल, चमागरवाल, रुवी हरकुट, नेहा, मेगा, रक्षिता, वंदना, निवी, सीमागरवाल, साक्षी, सुरेखा, महेश्वरी, मानसि सुवानियादी मौजूद रहे। मैं पुजा सोमानी, रगुनात होंस, बापुधाम समिती से, आज यहाँ पर सावनी उस्तव हुआ है, हम लोगोंने तीज मनाया है, और जैसा कि आपको पता है कि सावन में इस्तरियां बहुत खुश रहती हैं, जूला जूलती हैं, तीज में महती लगाती हैं, और अपने पती और सुहाग के लिए वो व्रत भी रखती हैं, कहते हैं कि विश्नुज भगवान जैसे कि दो महने के लिए सो गया है, तो उनकी जगे पे एक महना कार्य करा है, स्रस्ति का जो भार समाला है, वो शिव जी ने समाला है, आगे आईगी गनेश वंदना, गनेश सौरी गने गनेश जी समालेंगे, उसके बाद आईगी दिवाली, तो लक्षमी जी बाकी दिन लक्षमी जी करेंगे, इस तरीके से जब तक देव नहीं उठेंगे, तब तक ये तीनों अपना कारवार स्रस्ति ऐसी समालेंगे, फिर विश्नु जी जा गेंगे, तब वो समालेंगे, त किuga के उपलक्ण में और सावन में और न पिया के लिए और तंबोला खेला बहुत सारे सरफ्राइस में और उसमें भी बहुत सारे सर निकाले संप्राइस को फिल थी है इस तरहिके से नहीं ताँ कोशम नसल सब बहुत झाल झाल झाल